हलो दोस्तों वेलकम बैक माई यूट्यूब चलतों स्वागत मेरे इस वीडियो पर आपको तादे आज की हमारे लेश्ट में सोना लिखा है कि बहुत ही कमाल का ट्रेक्टर आप इसका देखेंगे कि ओन रोड प्राइस कितना पढ़ने वाला है और कितना डाउन परमेंट करक आप इससे घर ले जा सकते और कितना आपको इमाई भरने बादा है और इस ट्रेक्टर की बात के तो सोना लिका, डी आई थिफाइफ अर इसकी मारकेट में बहुत जादा डिभाट भिय है लोग काफी पसंद करें इस ट्रेक्टर को इसमें बहुत ही सारे खूबिया चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आगे बढ़ने सपहले अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक नहीं हो तक कर देजेगा इसमें रहने वाला है और इसमें इसके बाद नम्मर ऑफ गियर की बात करें तो आपको आठ फॉरवर्ड गियर और दो रिवर्स गियर मिलने वाले हैं और इसका फ्यूल जो कैपेसिटी रहता है चालिस केजी तक आप इसका टंकी फूल करवा सकते हैं तो बेहद ही आप देख से तो गजब का टेक्टर है वेट लिप्टिंग जो है दो हजार केजी तक है सिलेंडर तीन मिल जाएगा तो सोना लिगा का डिय जो थर्टी ट्रेक्टर काफी अच्छा है चलिए इसके बाद देख लेते हैं कि यह सुना लिगा का जो ट्रेक्टर इसका ओन रोड प्राइस कितना रहने वाला है और कितने किस्ट आपको देना पड़ेगा और कितना आपको डाउन पेमेट करना पड़ेगा सबसे पहले यहां पर ऑन से 10,000 रुपिया इंस्वरेंस पड़ जाता है और इसका टोटल और प्राइस रहने वाला है 6,50,000 तक राम से आपका हो जाएगा और प्राइस रहता है चलिए आपकी जानते कि कितना डाउन पेमेंट करने के बाद आप इसे घर ले जा सकते हो और आपको कितना यह माई पेम मान के चलिए तो टोटल जो लॉन इमाउंट आपका रहेगा 4,30,000 रुपिया आपका लॉन इमाउंट रहने वाल है और 60 मैंने तक आपको 9,888,60 मैंने मतलब 5 साल तक EMI पेमेंट करना पड़ेगा और इसे में 7 साल की बात करे तो 7 साल तक आपको 7,882 रुपिया EMI करते हो तब आपको EMI कितना पेमेंट करना पड़ेगा इसे में भी हम लोग 5 साल और 7 साल दोनों देखने वाले हैं तो यहां पर देख सकते हो कि डाउन पेमेंट हमका 1,500,000 रुपिया रहता है और रेट से हम आपका 9% रहने वाल आप किसी भी बैंक से लोग 9% ही चल जाता है इसके बाद total loan amount जो रहेगा आपका 3,90,000 रुपिया loan amount रहता है अगर आप 60 रुपिया के लिए finance कराते हो तो आपको 8,949 रुपिया पर एक मेना देने पड़ेगे 5 साल तक इसी में हम लोग 7 साल की भी देखे तो 7 साल में आप देख सकते हो 7,156 रुपिया आपको EMI payment करन लेकिन आप जब 84 मत के लिए कराऊ गये तो 1,54,000 रुपिया तक आपका लगता है लास्ट में मैंने उसको भी समझाने की कोसिच की है इसके बाद लास्ट जो हमारा डाउन पेमेंट रहने वाला है 2,50,000 रुपिया डाउन पेमेंट करते हो तब आपको इतना EMI भरना और इसी में 84 मत की बाद करें तो 335 रुपिया 7 साल तक आपको EMI पेमेंट करना पड़ेगा तो 60 मत के लिए 5 साल के लिए 662 और 84 मत के लिए 335 रुपिया EMI पेमेंट करना पड़ेगा और टोटल आपका जो लौन एमांट रहने वाला है 2,90,000 अब चलिए देख लेते हैं कि कितना साल पे आपको कितना बैंक इटर्स लगता है अगर हम लोग बात करें कि down payment आप 2,50,000 रुपिया करते हो तब आपको बैंक इटर्स कितना देना पड़ रहा है तो देख लिए 36 मत की बात करें तो लगभवं यहां पर 89,000 रुपिया आपको payment करना पड़ रहा है बैंक और इसी में 60 मेने में देख लेगा एक लाग 7,000 रुपिया आपको बैंक इटरस देना पड़ेगा और 7 साल में आप अगर ले रहो तो एक लाग 4,000 तो आपका मर्जी है जितना ले सकते हो आप 84 मंद का भी लिजेगा तो थोड़ा बैंक इटरस ज्यादा पे करना पड़ेगा अगर वीडियो पसंद आए तो प्लेश वीडियो को लाइक किजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलेगा और आपके लिश्ट में भी कोई गाड़ी है तो कॉमेंट बॉक्स में बता दिजेगा मैं कोसिज करूँगा उस पर भी वीडियो बना दूँ तो जैह जैवारा थ, तैंक य। थैंक फर वाचिंग।